नमस्कार दोस्तों, एक बार फिर से आप सबका स्वागत है। दोस्तों आज हम कुछ देखने वाले हैं blade assembly of lifelong beard trimmer. तो लास्ट वीडियो में हमने इस ट्रिमर की कुछ अनबॉक्सिंग दिखाई थी, तो आज हम कुछ इस ट्रिमर के Blade Assembly k bare me बात करने वाले हैं। तो चलिए देखते हैं। तो दोस्तों इस ट्रिमर की ब्लेड को कुछ निकालना चाहते हैं तो कुछ इस तरह से आसानी से निकाल सकते हैं। और आज हम कुछ Blade Assembly k bare me बात करने वाले हैं, तो सिर्फ ब्लेड पर ही फोकस करेंगे। तो कुछ इस तरह से इस ट्रिमर की ब्लेड देखने को मिलती है। तो दोस्तों लाइफ लॉन्ग के इस ट्रिमर की ब्लेड कुछ तीन पार्ट में आप लोगों को देखने को मिलती है। एक बड़ी वाली ब्लेड और स्प्रिंग, और साथ ही में छोटी वाली जो ब्लेड है एसएस की, वो कुछ तीन पार्ट्स में आप लोगों को लाइफ लॉन्ग के इस ट्रिमर की ब्लेड देखने को मिलने वाली है। तो अब इसको कुछ रीअसेंबल करें तो सबसे पहले आप लोगों को स्प्रिंग को यहाँ पर नीचे कुछ जगह दिख रही होगी स्प्रिंग को अटैच करने के लिए, उस पर कुछ स्प्रिंग को अटैच करना रहेगा। तो कुछ इस तरह से स्प्रिंग को कुछ आसानी से आप लोग रीअसेंबल कर सकते हो। और स्प्रिंग को रीअसेंबल करने के बाद कुछ छोटी वाली जो ब्लेड है उसको कुछ अटैच करना रहेगा। तो दोस्तों स्प्रिंग को कुछ यहाँ तक आप लोगों को रीअसेंबल करना रहेगा छोटी वाली ब्लेड पे। तो कुछ इस तरह से आप लोगों को स्प्रिंग को कुछ यहाँ तक अटैच करना रहेगा छोटी वाली ब्लेड में। तो कुछ इस तरह से लाइफ लॉन्ग के इस beard trimmer की ब्लेड को कुछ असेंबल कर सकते हो। और अब ट्रिमर के अंदर लगा कर देखें तो प्रॉपरली वर्क कर रही है, मतलब कि आपकी ब्लेड कुछ रीअसेंबल हो गई। तो दोस्तों आपके पास भी अगर इस टाइप का ट्रिमर हो और उसकी ब्लेड कुछ आप रीअसेंबल करना चाहते हो तो कुछ इस तरह से रीअसेंबल कर सकते हो। सो दोस्तों आज की वीडियो में सिर्फ इतना ही। So thank you for watching.